So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GAIL India Limited की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो GAIL India Limited की अगर हम बात करें तो स्टॉक में अगर आप देखोगे 194.25 रुपीज़ के अराउंड तक की एक क्लोजिंग देखने को मिलती है। स्टॉक ने अगेन आज एक नया रिकॉर्ड यहाँ पर बना दिया है। स्टॉक में अगर देखें थ्री पॉइंट फोर्टी रुपीज़ तक के रिटर्न रहे। इसी के साथ स्टॉक ने आज एक नया हाई क्रिएट किया। 196.35 रुपीज़ के अराउंड तक का ये नया हाई है और यही इसका नया 52 वीक का हाई भी बना है और ऑल टाइम हाई भी बना है। तो एक बड़ी चीज़ हमें ये नज़र आ जाती है। तो स्टॉक में अगर देखें कल भी एक नया हाई क्रिएट हुआ, शेयर ने आज भी एक नया हाई क्रिएट किया और स्टॉक में हमें पूरी उम्मीद है कि कल भी एक बड़ा हाई स्टॉक में हमें देखने को मिल सकता है। कई बड़ी ऐसी रिपोर्ट्स आ रही है जिनका स्टॉक के ऊपर काफ़ी पॉजिटिव इफेक्ट पड़ रहा है और उन रिपोर्ट्स के बाद स्टॉक में और एक बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। शेयर में अगर आप देखो लास्ट फाइव डेज़ में भी काफ़ी अच्छे रिटर्न्स रहे हैं। यहाँ पर 29 तारीख से लेके अगर हम बात कर लें यहाँ पर आज के दिन तक की लगभग 5 मार्च के अराउंड, तो छः दिनों के अंदर अंदर ही स्टॉक अगर आप देखोगे तो सत्रह रुपये के अराउंड तक के रिटर्न दे चुका है। एक महीने की भी अगर हम बात कर लें तो एक महीने में भी स्टॉक में 12 फरवरी से लेके अगर हम बात कर लें पाँच मार्च तक की तो बेहतरीन रिटर्न मिला है। तो स्टॉक में जो रैली हमें देखने को मिल रही है वो काफ़ी तगड़ी रैली है और कई बड़ी ऐसी रिपोर्ट्स है, कई बड़े ऐसे ब्रोकरेज फर्म्स हैं जो यहाँ पर पॉजिटिव नज़र आ जाते हैं और उनका कहना है कि स्टॉक टू हंड्रेड रुपीज़ तक जा सकता है। और ऐसे ही ब्रोकरेज फर्म्स में आप देख सकते हो, एक ब्रोकरेज फर्म्स है यहाँ पर अगर देखें बी एल रिसर्च ब्यूरो की ओर से कहा जा रहा है कि आप इस स्टॉक को बाय कर सकते हो वन नाइन्टी रुपीज़ के अराउंड तक और इस शेयर में एक तगड़े रिटर्न आपको देखने को मिल सकते हैं, आप देख सकते हो। को बाय कर सकते हो वन नाइन्टी पॉइंट एटी। इनकी ओर से टारगेट टू हंड्रेड रुपीज़ से लेके टू हंड्रेड एंड फाइव रुपीज़ के अराउंड तक के दिए जा रहे हैं। दो सौ से दो सौ पाँच रुपये तक ये शेयर जा सकता है। इनकी ओर से रेटिंग यहाँ पर दी जा रही है और ऐसा नहीं है, कई बड़े ऐसे फर्म्स हैं जिनका कहना है कि स्टॉक आने वाले टाइम में बढ़ सकता है। जैसे संजीव भसीन का मानना है, संजीव भसीन ने भी यहाँ पर GAIL India Limited को यहाँ पर पकड़ा था और उनके थ्री डार्क हॉर्स पिक्स में से एक शेयर ये भी है। और वही अगर देखिए कई ऐसे फर्म्स हैं जिनका यही कहना है कि स्टॉक में आप बाय कर सकते हो। यहाँ पर अगर देखिए stock to buy Bajaj Finserv, H A L, GAIL, तो गेल का नाम यहाँ पर भी हमें नज़र आता है। और उसके बाद अगर देखें तो यहाँ पर एंजल वन के जो देव सिंह है, अमर देव सिंह, उनका भी यही कहना है कि यहाँ पर उनके भी टॉप थ्री पिक्स है, जिसमें टाटा मोटर्स, गेल और ओ एन जी सी है, और गेल ने अच्छे रिटर्न आज दिए भी। तो गेल में अगर देखें बैक टू बैक कई बड़ी रेटिंग्स दी जा रही हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर गेल में द इकोनॉमिक टाइम्स में एक आर्टिकल है, उसमें भी आप देख सकते हो GAIL India Limited में बाइक की रेटिंग दी जा रही है, 200 का टारगेट दिया जा रहा है। तो ये अगर देखा जाए पिछले कई दिनों से बैक टू बैक बड़ी रिपोर्ट्स इसमें आ रही है और इन रिपोर्ट्स में एक ही चीज़ कही जा रही है कि गेल को आप बाई कर सकते हो, और एग्जैक्टली यहाँ पर वैसी ही चीज़ें देखने को मिल रही है GAIL India Limited में। जो टारगेट्स नज़र आ रहे हैं टू हंड्रेड रुपीज़ तक के, वो देखने को मिलते हैं। और इससे पहले भी अगर देखें कई ब्रोकरेज फर्म्स है जिनका ये कहना था कि आप इसमें अब सेलिंग की ओर जाओ, क्योंकि उन्होंने टारगेट रिड्यूस किए थे। बट जब जेएम फाइनेंशियल्स की ओर से यहाँ पर रिपोर्ट आई, जेएम फाइनेंशियल्स का ये कहना था कि स्टॉक में आप बाइंग की ओर जा सकते हो क्योंकि स्टॉक में एक अच्छी रैली आ सकती है। बट उससे पहले उन्होंने अपने टारगेट को राइज किया, उन्होंने 168 के अराउंड तक के टारगेट दिए थे पहले, फिर उन्होंने 175 का टारगेट दिया और 175 के लेवल तक ये आया भी और वहाँ से रिवर्सल आया। यानी वही से कंफर्म हो गया था कि जेएम फाइनेंशियल्स को भी लगता है कि ये इस पर्टिकुलर लेवल से सपोर्ट ले सकता है। एग्जैक्टली वो पॉइंट देखे भी हमने। एमके ग्लोबल का कहना था कि 145 तक आएगा, बट वैसी चीज़ें नहीं रही नजर आई। शेर खान की ओर से 200 का टारगेट दिया गया था और 200 तक तो ये शेयर ईजी तरीके से जाता हुआ हमें नजर आ रहा है। फिर यहाँ पर आते हैं प्रभुदास लीलाधर, तो प्रभुदास लीलाधर की ओर से भी यही कहना था कि ये 157 तक आएगा, बट वहाँ तक ये शेयर नहीं गया। स्टॉक में वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छे नज़र आ रहा है। वॉल्यूम की अगर बात करी जाए तो तीन करोड़ के अराउंड तक का स्टॉक में ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिलता है। एस्टरडे की अगर बात करें तो एस्टरडे भी फाइव करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू स्टॉक में हमें देखने को मिला। ओवरऑल हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक में अगर आप देखोगे बाइंग हो रही है, तो बिल्कुल यहाँ पर हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक को बाई किया जा रहा है और कल भी उम्मीद है कि स्टॉक में अच्छे रिटर्न है। आज एक नया रिकॉर्ड इसने बनाया, इसका जो हाई है वो आज लगा है 196.35 रुपीज़ के अराउंड तक का, और यही इसका नया 50 वीक का हाई भी है, यही इसका नया 50 वीक का हाई है 196.35 रुपीज़ का। तो एक काफ़ी अच्छी पॉजिटिव चीज़ हमें यही नज़र आ जाती है कि स्टॉक में अगर देखें आने वाले टाइम में जो ग्रोथ है और कंटिन्यू होगी, क्योंकि स्टॉक में काफ़ी पॉजिटिव रेटिंग के साथ साथ यहाँ पर नए हाइज डे बाय डे भी बन रहे हैं। तो अब लेवल क्या कहते हैं, तो GAIL India Limited में किन लेवल्स की हमने पहले बात की थी और क्या टारगेट हमारे अचीव हुए या नहीं, बिल्कुल एग्जैक्टली टारगेट हमारे अचीव हो गए। और कल जिन पॉइंट्स को हमने डिस्कस किया, डिस्कस किया हुआ था एग्जैक्टली उन पॉइंट्स को काफ़ी अच्छी तरीके से शेयर जो है रिस्पेक्ट दे भी रहा है। हमने कल ही कहा था कि स्टॉक में अगर देखें अच्छी रैली आई है, आ, शेयर जो है इस पॉइंट के ऊपर इसने ब्रेकआउट यहाँ पर दिया है।
आ, बिल्कुल एक शानदार ब्रेकआउट मिला, ब्रेकआउट के बाद अच्छी रैली आई, बट ऊपर जाने के बाद स्टॉक में अगर देखें यहाँ से हल्का एक फॉल आया, फिर ऊपर इस पर्टिकुलर रेंज पे इसने सस्टेन किया, फिर ऊपर गया, फिर अगेन सस्टेन कर रहा था। तो एक चीज़ मैंने कही थी कि इसके ऊपर अगर ये जाता है, इसके ऊपर ही अगर ये ट्रेड करता है तो स्टॉक में और एक स्पाइक आ सकता है। एग्जैक्टली आप देख सकते हो और एक स्पाइक हमें देखने को मिला। एक नया हाई यहाँ पर अगर आप देखोगे स्टॉक ने एक न्यू हाई यहाँ पर क्रिएट भी किया। इस नए हाई लगाने के बाद स्टॉक जो है थोड़ा साइडवेज रहा है और कल आप और पॉजिटिव रह सकते हो, इसने नया हाई यहाँ पर ब्रेक कर दिया। तो कल के लिए भी आप पॉजिटिव रह सकते हो, कल भी अच्छे रिटर्न यहाँ पर मिल सकते हैं, क्योंकि स्टॉक की अगर बात करें तो बिल्कुल साइडवेज ये कंसोलिडेट कर रहा है और साथ ही इस ट्रेड लाइन के ऊपर भी अगर आप ध्यान रखोगे तो हो सकता है कि इस ट्रेड लाइन के ऊपर ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक डाउन साइड क्यों रहा है और यहाँ पर अगर देखा जाए कंसोलिडेशन पीरियड में स्टॉक फंसा हुआ है, तो एक चीज़ मैं कहूँगा कि ये रेंज क्रिएट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर स्टॉक कहीं ना कहीं एक रेंज बनाने की कोशिश कर रहा है, एक रेंज बॉन्ड में ये शेयर जो है फंसने की कोशिश यहाँ पर इसकी चल रही है। बस इस रेंज को अगर ये ब्रेक कर देता है अपसाइड की ओर कल के दिन, यहाँ पर तो कंसोलिडेशन ही कर रहा है, बट अगर कल इस रेंज को यहाँ पर कर देता है ये ब्रेक तो यहाँ से स्टॉक में एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। यहाँ से जो बढ़त है वो कंटिन्यू हो सकती है। काफ़ी अच्छे रिटर्न जो है यहाँ से हमें देखने को मिल सकता है। इस पॉइंट के ऊपर आप ध्यान रखो। बाकी वन आवर के टाइम फ्रेम पर जो जो लेवल हमने डिस्कस किए थे, जो जो फिब जोन्स हमने यहाँ पर डिस्कशन किए थे प्रीवियस वीडियोस में, उन फिब लेवल्स के हिसाब से स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर दे दिए हैं। काफ़ी अच्छी रैली स्टॉक ने यहाँ पर बताई है। सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जो है प्रॉपर तरीके से स्टॉक में काम किया है। तो इस सब पॉइंट के ऊपर भी आपको फोकस रखना है। बिल्कुल एग्जैक्टली आप देख सकते हो स्टॉक में पहले इस पॉइंट के रेजिस्टेंस मिले, ब्रेकआउट के बाद ऊपर गया है शेयर, फिर यहाँ पर फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बना, फिर ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर जा रहा है। तो अगेन कंसोलिडेशन पीरियड में रहेगा, फिर एक ब्रेकआउट मिल सकता है, ब्रेकआउट के बाद अच्छे रिटर्न यहाँ पर हमें मिल जाएगा। अब बारी आती है एक BONUS SHARE की जो देने वाला है BONUS पेसालो डिजिटल लिमिटेड। स्टॉक अगर देखिए वन एटी फोर रुपीज़ का है। स्टॉक की ओर से BONUS का अनाउंसमेंट किया गया है, सौ के बदले सौ BONUS के SHARES मिलेंगे, क्योंकि कंपनी की ओर से दिया जा रहा है वन एस टू वन का BONUS. बीस मार्च दो हज़ार चौबीस से पहले बाय करते हो तो इसका बेनिफिट मिलेगा। वन एस टू वन का BONUS सौ शेयर के सौ ऊपर सौ शेयर मिलेंगे, एक शेयर के ऊपर एक BONUS का शेयर मिलेगा। तो एग्जैक्टली आप इसे बाय की ओर जा सकते हो। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ बातें कर ली हमने इन SHARES को लेकर इस वीडियो में। तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you.